हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे चुन्नट वाला बाजू डिजाइन। बहुत ही सिंपल तरीके से आप इस बाजू डिजाइन को बना सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, बॉर्डर को कट करके निकाल लेना है। आधा इंच कपड़ा आपको प्लेन छोड़ना है बॉर्डर के बाद। और ये नॉर्मल बाजू की कटिंग है। और यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड चुन्नट बनाने के लिए हम सीधे में कपड़े को कट किए हैं। सबसे पहले आपको जितना लंबा बाजू चाहिए उतने लंबाई में नॉर्मल बाजू की कटिंग कर लेनी है। यहाँ पे बाजू का लंबाई हम 10 इंच लिए हैं, 9 इंच में हमारा बाजू तैयार होगा। दूसरे साइड साढ़े छः इंच है, देखिए साढ़े तीन इंच हम इसको डाउन किए हैं। पाँच इंच से बड़ा स्लीव जब भी आप बनाओ तो साढ़े तीन इंच डाउन करके उसको कट करो ताकि फिटिंग अच्छी आए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको साढ़े तीन इंच डाउन कर लिए हैं। और अब यहाँ से हम ब्लाउज को लेंगे। जिस ब्लाउज के लिए आप बाजू को तैयार कर रहे हो सबसे पहले उसका आर्म होल का घेरा आपको चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से राउंड में करते हुए जो इसका फिटिंग का मार्किंग है वो आठ इंच आ रहा है और डेढ़ से दो इंच साइड में मार्जिन है। तो यहाँ पे आठ इंच पे देखिए आठ इंच पे तैयार मार्किंग कर लेंगे और दो से डेढ़ इंच बगल में हम मार्जिन लिए, आप देख सकते हैं। तो आपको अपने साइज के हिसाब से मार्किंग कर लेना है बाजू का। नीचे से मोहरी छः इंच है और यहाँ पे दो इंच सिलाई मार्जिन। देखिए ऊपर की साइड से इसका जो टोटल चौड़ाई है साढ़े नौ इंच लिए, छत्तीस साइज चेस्ट के लिए बाजू तैयार कर रहे हैं। अब यहाँ से जो सीधा कपड़ा कट किए हैं उसको हम ओपन करके आपको दिखा दे रहे हैं। पहले इसको डबल फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड में इसको रख लेंगे। आपको ऊपर वाला कपड़ा कैसे कट करना है, बाजू का लंबाई कैसे निकालना है, वो चीज़ मैं आपको क्लियर कर रही हूँ। यहाँ पे आपको नॉर्मल बाजू को रख लेना है और जितना चौड़ा आपका बॉर्डर नीचे के साइड ज्वाइंट होगा उतने पे मार्किंग कर लेना है और उतना कप अस्तर वाले पार्ट को नीचे की तरफ निकाल के रखना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि नीचे के साइड हमारा बॉर्डर इतना ज्वाइंट होगा और ऊपर के साइड आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। जैसे कि साढ़े तीन इंच में इसका बॉर्डर है तो ऊपर के साइड हम सात इंच कपड़ा लिए हैं और इसमें हमारा साढ़े छः इंच आ रहा है, तो आधा इंच आपको बढ़ा के लेना है। इसका लंबाई तो क्लियर हो गया कैसे निकालते हैं। अब इसका चौड़ाई हम बता दे रहे हैं। चौड़ाई इसका हम लिए हैं साढ़े अठारह इंच में डबल फोल्ड में। अगर आपके पास कपड़ा कम है तो एक दो इंच कम ले सकते हैं। चार भाग में कपड़े को फोल्ड कर दिए। चार भाग में फोल्ड करने के बाद से ना आपका बाजू का जितना चौड़ाई है उतना आना चाहिए, उससे थोड़ा सा कम रहेगा तो चलेगा, पर ज़्यादा कम मत लीजिएगा। अगर कम पड़े तो साइड में आप कपड़े का ज्वाइंट लगा लीजिएगा। अब यहाँ से खुले हुए भाग की तरफ से साढ़े पाँच इंच पे नीचे के साइड मार्क करेंगे। ठीक इसके सामने ऊपर के साइड भी साढ़े पाँच इंच पे मार्किंग कर लेंगे। देखिए यहाँ पे छोटा सा कट लगा देंगे ताकि दोनों साइड हमारा निशान आ जाए। देखिए दोनों साइड आपको कट लगाना है और कट लगाने के बाद से अब इसको हम सिंगल कर लेंगे। अभी डबल था, सिंगल करने के बाद से ना तो देखिए, जहाँ पे पाँच इंच पे हम कट लगाए थे ना, सॉरी साढ़े पाँच इंच पे, वहाँ से हमें चुन्नटें बनाना है। देखिए यहाँ पे अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा कम है तो आप पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच की जगह पे छः इंच भी खुला रख सकते हैं साइड में। और कपड़ा एक्स्ट्रा है तो आप कम कपड़े को उधर प्लेन छोड़ें और पहले से चुन्नट लगाना स्टार्ट कर लें। तो यहाँ पे सिंपल मैं एकदम छोटा छोटा चुन्नट कर रही हूँ, ज़्यादा लंबा भी चुन्नट नहीं है और ज़्यादा छोटा भी नहीं है, आधा इंच से थोड़ा सा कम चौड़ाई है हर एक चुन्नट का। तो यहाँ पे आपको ना चुन्नट बिल्कुल सीधे में लगाना है और उसका लेबल जो है ना ऊपर की साइड मिलाते हुए कर लेना है। अभी यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब हम ना लास्ट तक आ गए हैं। दूसरे साइड भी जो साढ़े पाँच इंच पे मार्किंग है, फ्रील हमें वहीं तक बनानी है, यानी चुन्नट वहीं तक बनानी है आपको। दोनों साइड आपको साढ़े पाँच पाँच इंच प्लेन कपड़ा छोड़ देना है। अब इसको घुमा लेंगे और चुन्नट कभी भी आप कपड़े के सीधे साइड से लगाओ। अब ऊपर की साइड भी यहाँ पे हमारा कट है, तो जो नीचे वाला यहाँ पे प्लेट है ना, उस प्लेट का लेबल मिलाते हुए आपको ऊपर वाला प्लेट लगाना है, यानी एकदम सीधे में दोनों का लेबल आना चाहिए। ये नहीं कि आप वो वाला प्लेट दूसरे साइड से मारे और इसका जो फेस है दूसरे साइड घुमा लो, ऐसे नहीं करना है, दोनों का फेस एक साइड रहेगा। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कैसे मैं इसको सेट कर रही हूँ, बिल्कुल सीधे सीधे में। यहाँ पे जो कपड़ा है ना, काफ़ी लूज कपड़ा है, इस थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है चुन्नट बनाने में। अगर आप टाइट कपड़े के ऊपर इसको बना रहे हो ना तो बहुत ईजिली बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लास्ट तक हम आ गए हैं और लास्ट में भी जो लास्ट वाला चुन्नट है उसका लेबल आपको मिला लेना है और जहाँ साढ़े पाँच इंच पे कट है वहीं तक करना है इसको। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड ना चुन्नट को हम बहुत इजीली सेट कर लिए हैं। चुन्नट को सेट करने के बाद से अब आपको बॉर्डर को लेना है और इस तरह से मिला लेना। अगर बॉर्डर कम पड़ रहा है ना तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा ज्वाइंट लगा लेना है। आपका बाजू का जो भी गोलाई है, गोलाई से चेक कर लें बॉर्डर को, उसके बाद से यहाँ पे सेट करें। अब यहाँ पे देखिए बॉर्डर का सीधा साइड अंदर के साइड है और बॉर्डर का उल्टा साइड ऊपर के साइड हम रखे हैं। दोनों का सीधा साइड आपको अंदर की साइड मिला लेना है और ऊपर की साइड से सिलाई लगा के अब हम बॉर्डर को पलट लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बॉर्डर के बाद ना आपको आधा इंच कपड़ा प्लेन रख के छोड़ना है, कट करना है, तभी आप उसको पकड़ के स्टिच कर पाओगे। अब इसको बाहर के साइड पलटेंगे और अच्छे से सेट कर लेंगे। बीचों बीच से बाजू को फोल्ड करेंगे। देखिए यहाँ पे एकदम आधे हाथ से फोल्ड करना है। चुन्नट दोनों साइड बराबर आए, जो हम कट लगाए हैं ना ऊपर के साइड, उसका लेवल मिला लेंगे और बीच सेंटर में एक चौक से निशान बना लेंगे। सेंटर का जो निशान है ना दोनों साइड कर लेंगे, ऊपर और नीचे दोनों साइड। और अब हम अस्तर वाला जो नॉर्मल बाजू कट की है उसको लेंगे और यहाँ पे इसको भी फोल्ड करके ना नीचे के साइड भी आपको ये कट लगा देना है और ऊपर के साइड भी आपको निशान बना लेना है। अब देखिए जो दोनों का जो सेंटर पॉइंट है उसको मिला के इस पे रख लेंगे और यहाँ पे देखिए बाजू के सीधे साइड हम अस्तर को रखे हैं। बस आधा इंच नीचे से कपड़ा स्टिच करते हुए इसको पलट लेंगे। देखिए बॉर्डर थोड़ा सा ना अंदर की साइड चला जा रहा है, इसको अच्छे से सेट करते हुए बिल्कुल सीधे में सिलाई लगाएँगे। और अब यहाँ से बाजू को ना पलट लेंगे इस तरह से अच्छे से सेट करने के वास्ते इसको बाहर की साइड पलटेंगे। और जो कपड़ा का मार्जिन है वो अस्तर की साइड ही होना चाहिए। और ये वाला जो सिलाई हम लगा रहे हैं ना, बाजू के ऊपर लगा रहे हैं, जो अस्तर वाला कपड़ा है उसके ऊपर सिलाई लगाने से अच्छे से सेट हो जाएगा। और अब हम अस्तर वाले पार्ट को फाइनली उल्टे साइड फोल्ड कर लिए हैं। उल्टे साइड फोल्ड करने के बाद से ना अच्छे से हम प्लेट को जमा लेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर प्रेस भी लगा सकते हैं। और अब नीचे की साइड मोहरी को सेट करेंगे। यहाँ पे हम सिलाई सीधे साइड से लगा रहे हैं क्योंकि ऊपर का जो मेन कपड़ा है काफ़ी पतला है, बहुत ही इजीली दिख रहा है अंदर का कहाँ पे अस्तर है। अगर आप मोटे कपड़े के ऊपर बना रहे हैं तो अस्तर के साइड से ही सिलाई लगाएँ। तो देखिए अस्तर का जो किनारा है उसको ज्वाइंट कर लिए मेन कपड़े से। और यहाँ से अब इसको ना उल्टा कर लेंगे, अच्छे से देख लेंगे कि सेट हुआ है कि नहीं, कहीं कपड़े में फुलन तो नहीं आया है। सारा चीज़ चेक करने के बाद से ना अब एक्स्ट्रे पार्ट को यहाँ से छांट लेंगे, क्योंकि मेन कटिंग तो हम जो बाजू का अस्तर होता है ना उसके ऊपर किए हैं। अब अस्तर के बाद जहाँ भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे चारों तरफ से। और यहाँ पे बाजू आप देख सकते हैं रेडी हो गया है। बिल्कुल इसी तरह से आपको दूसरा बाजू तैयार कर लेना है। देख सकते हैं दोनों बाजू को रेडी करने के बाद से अब इसे ब्लाउज के साथ कैसे अटैच करेंगे सारा चीज़ मैं क्लियर करूँगी। तो यहाँ पे हम बाजू को सॉरी ब्लाउज को तैयार करके रखे हैं। और अगर आप ब्लाउज का कटिंग सिलाई देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, या फिर एंड स्क्रीन पे मैं लिंक दे दूँगी। बाजू का जो सेंटर का मार्किंग है शोल्डर से मिला लेंगे और जो बाजू का पल्ला हमारे आगे की साइड आ रहा है उसमें आधा इंच अंदर की साइड गहराई देते हुए आपको पहले सिलाई लगा लेना है, फिर कपड़े को छांटना है। इस चीज़ का ध्यान देना है। कपड़ा को आपको हाफ इंच ज़रूर छांटना है आगे के पल्ले में। अब जो शोल्डर का ज्वाइंट है और बाजू का सेंटर है दोनों को एक पर करके मिला के यहाँ पे रख लिए हैं। और शोल्डर के पास से हम बाजू को ज्वाइंट करेंगे। जब कभी भी आप डिज़ाइन वाला बाजू बनाओ ना तो उसको शोल्डर से मिला के ही ज्वाइंट करो, नहीं तो फिर थोड़ा सा भी तिरछा हो जाएगा ना तो उसकी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। एक साइड का ज्वाइंट हो गया, अब इसको पलट लेंगे और पलट के पहले से जहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट किए थे ना बस उसी के पास से सिलाई लगाते हुए दूसरे साइड का भी बाजू ज्वाइंट कर लेंगे।
यहाँ पे देखिए एक साइड का तो बाजू हमारा कंप्लीट हो गया और अब देख सकते हैं इसी तरह से आपको दूसरे साइड का भी ज्वाइंट कर लेना है। बाजू को ज्वाइंट करने के बाद से ना पहले सीधे साइड से यहाँ पे फिटिंग के लिए सिलाई लगाएंगे। तो कोई भी ब्लाउज अगर आप सिल रहे हो तो उसको फिटिंग करने का तरीका यही होता है। सबसे पहले किनारे पर आप एकदम एकदम कॉर्नर पर गुम सिलाई लगा लो, अगर आपके पास पीको मशीन नहीं है तो। और एक्स्ट्रे पार्ट को एकदम बराबर कर लेंगे। यहाँ से देखिए जो धागा होगा निकला होगा या फिर कहीं भी एक्स्ट्रा पार्ट दिख रहा होगा उसको बराबर करेंगे और फिर इसको हम पलट के उल्टा कर लिए हैं। आपका जो भी साइज हो ब्लाउज से नाप लें और जितना आपको कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगाना है अपने फिटिंग के हिसाब से आप इसको स्टिच कर लो। अब यहाँ पे बाजू का गोलाई नाप लेना है और ब्लाउज को फिटिंग कर लेना है। एक चाप की दूरी पर एक और सिलाई लगाएंगे और इसी तरह से दूसरे साइड का भी आपको ब्लाउज को फिटिंग कर लेना है। ब्लाउज को फिटिंग करने के बाद से यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा बाजू का फाइनल लुक और पहनने के बाद से इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आई है, आप देख सकते हैं थंबनेल में। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब।